नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बेहतर होंगे, सकुशल होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको एक बेहद रोचक जानकारी देने वाले हैं साइबर अपराध और अपराधियों से जुड़ी हुई। बहुत से लोग, बहुत से भाई हमसे कहते हैं कि सर आप स्टेट वाइज हमको थोड़ा आंकड़े दें। तो हिमाचल प्रदेश के बहुत से भाइयों ने हमारे पास कमेंट्स किए थे ये पूछने के लिए, आप बताइए कि हिमाचल में साइबर अपराध कितनी तेज़ी से बढ़ रहे हैं और उनके क्या आंकड़े हैं। तो मैं आपको हर स्टेट के बता सकता हूँ, बट आज हिमाचल के भाइयों को बताता हूँ कि वहाँ किस तरह से मतलब साइबर अपराधों में इजाफा हुआ है। हमारे जो सोर्स हैं वो मीडिया रिपोर्ट्स हैं। देखिए, ग्राउंड पे हम जा नहीं सकते, हमारे जो national cyber crime reporting bureau के जो आंकड़े हैं वो प्लस कुछ मीडिया रिपोर्ट्स, उनके आधार पर आज हम आपको बताने वाले हैं। देखिए, साइबर क्राइम हिमाचल प्रदेश में हर रोज़ 60 लोगों को चूना लगा रहे हैं साइबर ठग। ये तो वो हैं जिनकी सूचना हमारे 1930 के माध्यम से या तो 1930 के माध्यम से पहुंची जाती है पुलिस तक, साइबर क्राइम में जिनकी दर्ज होती है। चूना लगाने से मैं उन लोगों का आंकड़ा बताऊंगा जो साइबर अपराधियों को पैसा दे रहे हैं। जिन्होंने कुछ नहीं दिया, कंप्लेंट दर्ज कराई है, उनका अलग आंकड़ा है। बट जो मैं बता रहा हूँ, हिमाचल प्रदेश में हर रोज़ साइबर अपराधी 60 लोगों से पैसा ठग रहे हैं। ये तो वो हैं जो कंप्लेंट रजिस्टर्ड करवाते हैं। इससे 10 या 20 गुना, क्या मैं तो कहूँगा 50 गुना संख्या आप उन लोगों की लगा सकते हैं जो कंप्लेंट दर्ज तक नहीं करवाते। ठीक है, 60 लोग कंप्लेंट दर्ज करवा रहे हैं तो इसका तुम लगा लो पाँच तिया पंद्रह, तो बहुत हो जाएंगे मेरे भाई। ये तो छः तिया अठारह, लगभग मैं गारंटी से कह सकता हूँ 50 गुना बढ़ाओगे तो वही आपको तीन हज़ार, तीन हज़ार लोग कम से कम आपको मिलेंगे। छः तिया अठारह सौ लोग कम से कम आपको मिलेंगे कि जो साइबर अपराध के शिकार हो रहे हैं हर रोज़ हिमाचल प्रदेश में, और उसमें से मुश्किल से 60 लोग कंप्लेंट दर्ज करवा रहे हैं। ठीक है, ज़्यादातर इसमें संख्या पता किनकी है? जो उम्र दराज लोग हैं, जिनकी अधेड़ उम्र है, यानी कि जो 40 साल से ऊपर हैं, 50 साल से ऊपर हैं, उन लोगों को ज़्यादा टारगेट किया जा रहा है। साइबर अपराधी लोगों को सस्ते लोन, बिजली के बिलों और फास्टैग के नाम पर ठग रहे हैं। वर्ष 2002 में शिमला रेंज साइबर थाना में सबसे पहले, सॉरी दोस्तों, वर्ष 2022 में शिमला रेंज साइबर थाना में सबसे अधिक 2100 शिकायतें दर्ज हुई। अकेले थाने में एक साल में 2100 शिकायतें।
तो हिमाचल में टोटल कितने थाने होंगे उसका आइडिया आप खुद से लगा सकते हैं और हिमाचल में चल रही इस भयावह स्थिति का स्तर आप समझ सकते हैं। हिमाचल प्रदेश में हर रोज़ करीब 60 लोग ऑनलाइन ठगी का शिकार हो रहे हैं। साइबर अपराधी, मैंने आपको बताया वो ठीक है। National crime reporting bureau portal और टोल फ्री नंबर 1930 पर साइबर अपराध के शिकार लोग शिकायत कर रहे हैं। जैसा कि हमने बताया आपको कि गृह मंत्रालय भारत सरकार का एक रिपोर्टिंग पोर्टल है, जो आपको ये विश्वास दिलाता है कि आपके साथ किसी भी तरह का साइबर क्राइम अगर होता है तो आप 1930 पर कॉल करके अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। उसी के आधार पर ये डाटा हम आपके सामने रख रहे हैं। ये डाटा वो डाटा है जो national cyber crime reporting bureau द्वारा बताया गया है। इसलिए आप ये मत समझिएगा कि सिर्फ 60 लोग ही शिकार होते हैं, कम से कम 2 से तीन हज़ार लोग हर रोज़ शिकार होते हैं, पैसा देते हैं। वो आप अपने दिमाग में फिक्स कर लीजिए। जो एसपी हैं भूपेंद्र सिंह नेगी, साइबर में जो एसपी हैं उनका नाम है, हिमाचल प्रदेश में साइबर क्राइम के जो एसपी हैं भूपेंद्र सिंह नेगी जिनका नाम है, उन्होंने कहा कि पिछले कुछ समय से साइबर अपराध का ग्राफ बढ़ा है। शातिर नए तरीकों का इस्तेमाल कर लोगों को ठग रहे हैं। पैन कार्ड बनाने से लेकर क्रेडिट कार्ड के पॉइंट रिडीम करने, ओटीपी शेयर करने, लोन देने के लिए साक्षात्कार करवाने के नाम पर लिंक भेजकर ठगी की जा रही है। उन्होंने कहा कि करीब 400 ऐसी एप्लीकेशन हैं जो फर्जी हैं, इनके लिंक लोगों को भेजा जा रहा है। लोग भी इनके झांसे में आकर लोन और अन्य चीज़ों के लिए आवेदन कर देते हैं। ऐसे में उनके अकाउंट से पैसे कटने शुरू हो जाते हैं। ये सारे जो एसपी भूपेंद्र सिंह नेगी हैं, उन्होंने बताया है कि बेसिक इस इस तरह के फ्रॉड हिमाचल प्रदेश में चल रहे हैं। अब एक चीज़ और सामने जो निकल के आती है national cyber crime reporting bureau की तरफ से हिमाचल प्रदेश को लेकर, उसमें सबसे अहम बात यह है कि उम्र दराज के लोग ठगी का सबसे ज़्यादा शिकार हो रहे हैं। हिमाचल में ज़्यादातर उम्र दराज के लोग ऑनलाइन ठगी का शिकार हो रहे हैं।
सातिर महिलाएँ पहले बुजुर्गों के साथ व्हाट्सएप पर चैट करती हैं, धीरे-धीरे उन्हें अपने जाल में फंसाती हैं, फिर पैसा मांगना शुरू कर देती हैं। ऐसा ना करने पर वह तस्वीरें या व्हाट्सएप पर की गई चैट परिवार के सदस्यों के साथ साझा करने की धमकियाँ देने लगती हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो दिया गया है महिलाओं से मतलब रियल महिलाएँ एवं तथाकथित उन लड़कों की बात की गई है जो महिलाओं के नाम से फेसबुक पर फर्जी आईडी बनाकर उम्र दराज लोगों को सेलेक्टिवली टारगेट करते हैं और उनसे बातचीत कर शुरुआती दौर में दोस्ती बढ़ाते हैं और दोस्ती के बाद धीरे-धीरे अश्लील चैट करना शुरू कर देते हैं। उसके बाद एक समय ऐसा आता है जब उन स्क्रीनशॉट को, जो बातचीत की गई चैट्स हैं उनके स्क्रीनशॉट और जो फ़ोटो का आदान प्रदान आपस में किया गया था उन सब को भेजकर उस उम्र दराज बुजुर्ग अधेड़ उम्र के व्यक्ति को वो सारी फ़ोटो और चैट भेजकर पैसे की डिमांड की जाती है। अन्यथा उन चैट्स को और फ़ोटोज़ को मॉर्फ या एडिट करके उसके परिवार के सदस्यों तक भेजने की धमकी दी जाती है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि वो चैट्स और वो फ़ोटोज़ उनके परिवार के सदस्यों तक कैसे जाएगी, तो उसके लिए जो साइबर अपराधी हैं वो इस्तेमाल करते हैं आपके फेसबुक फ्रेंड्स का। आप अपने फेसबुक पर कभी ना कभी, कहीं ना कहीं, किसी ना किसी मौके पर अपनी धर्मपत्नी, अपने बेटे, अपनी बेटी, अपने माता-पिता के साथ अपनी पिक्चर्स अपलोड करते ही होंगे और वहीं से साइबर अपराधी आपके जो रिलेटिव हैं उनको टारगेट करते हैं, सेलेक्ट करते हैं और उनके स्क्रीनशॉट आपके पास भेजते हैं और आपको डराते हैं कि आपकी फ़ोटो और वो चैट उनके पास भेज देंगे, अन्यथा हमें पैसे दो। इसी जाल में फंसकर अक्सर उम्र दराज लोग जो साइबर अपराधी हैं उनको पैसा भी दे देते हैं। यहाँ पर उम्र दराज लोगों की संख्या इसलिए ज़्यादा बताई गई है कि उम्र दराज लोग ही सबसे ज़्यादा शिकायत दर्ज करते हैं। जो पढ़ने वाले बच्चे हैं, जो कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, नीट की तैयारी कर रहे हैं, सीएचएसएल, सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं, सीपीओ की तैयारी कर रहे हैं और भी अन्य किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, जब उन लोगों को टारगेट किया जाता है तो वो लोग, वो बच्चे, वो स्टूडेंट अपने भविष्य का सोचकर कभी साइबर क्राइम में या पुलिस थाने में कंप्लेन दर्ज कराते ही नहीं हैं।
अगर वो भी कंप्लेंट दर्ज कराना शुरू कर दे तो ये आंकड़ा 60 से दस हज़ार तक बढ़ सकता है। इतना बढ़ जाने के बाद भी कोई आश्चर्य की बात नहीं होगी, क्योंकि ये आंकड़ा वास्तव में इतना ही है। आज हमने आपको जो आंकड़े हिमाचल प्रदेश को लेकर बताए हैं, उस पर आपकी क्या राय है, ये कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताएं। आज के इस वीडियो में जो भी लोग हमारे साथ जुड़े वीडियो देख रहे हैं, उनको हम दिल से नमस्कार करते हैं और आपकी दीर्घायु की कामना करते हैं। ईश्वर से साथ ही प्रार्थना करते हैं आप और आपका पूरा परिवार हमेशा खुश रहें और यूं ही आप हमारे परिवार Cyber Safety से जुड़े रहें। नमस्कार दोस्तों।